Hello and welcome guys, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं IT power. Guys आज आपके लिए लेके आया हूँ मैं स्पेशल वीडियो जिसकी आप लोग काफ़ी डिमांड कर रहे थे। दो या तीन दिन पहले ये वीडियो आने वाली थी, लेकिन टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ये वीडियो बन नहीं पाई थी पूरी और ये आज फाइनली वीडियो आ रही है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आप लोग क्या करते हैं गाइस, वीडियो को स्टार्टिंग देख लेते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं, अपने काम की चीज़ देख लेते हैं और उसके बाद वीडियो को स्किप कर देते हैं। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो लास्ट में होती हैं या वीडियो के मिडिल में होती हैं वो चीज़ें रह जाती हैं। तो वीडियो को पूरा देखें और लोगों तक शेयर करें। तो वीडियो है हमारी ये क्लास सिक्स और क्लास नाइन्थ, यानी AMU class six और amu class 9 वाले स्टूडेंट के Interview के लिए है ये वीडियो। Interview की जो तैयारी करेंगे स्टूडेंट उनके लिए ये वीडियो है। उनको क्या-क्या तैयारी करके जानी है, Interview में क्या-क्या पूछा जा सकता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन इस, इस वीडियो में शेयर की गई है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा Interview, तो अभी एंट्रेंस का रिजल्ट तो आपका आया नहीं है, तो रिजल्ट नहीं आया तो अभी हमें Interview की डेट वगैरह कुछ नहीं पता है। तो जब भी रिजल्ट आएगा तो डेट वगैरह तो आपको मालूम चल ही जाएगी। और जो भी टाइम होगा आपका उससे आप कोशिश कीजिएगा तीस से पैंतीस मिनट पहले ही पहुँचें वहाँ पर और अपना ब्रेकफास्ट वगैरह करके जाइएगा, क्योंकि टाइम भी लग जाता है Interview में कभी कभार नंबर आने में, क्योंकि एक दो स्टूडेंट तो होंगे नहीं वहाँ। और एक चीज़ और बता दूँ, Interview का कोई क्राइटेरिया फिक्स नहीं होता है। सिंगल Interview भी हो सकता है, यानी एक बार में एक स्टूडेंट को ही बुलाया जा सकता है या एक बार में दो स्टूडेंट को ही बुलाया जा सकता है। तो ऐसा कोई क्राइटेरिया फिक्स नहीं होता है Interview का। तो आप अपने हिसाब से अपनी तैयारी करके जाइए और स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन करके जाइए अपनी। तो यहाँ पे मैं पहली बात बताना चाहूँगा कि Interview क्यों लिया जा रहा है। ये एंट्रेंस के बेस पे भी तो हो सकता था, या यानी कि मेरा कहने का मतलब है कि एंट्रेंस का आपका एग्ज़ाम हुआ है, एग्ज़ाम के बेस पे भी एडमिशन हो सकते थे। Interview क्यों कराया जा रहा है? तो Interview इसीलिए कराया जाता है ये हमारा यहाँ पे एएमयू में क्लास सिक्स और नाइन्थ वालों के लिए, इवन फर्स्ट वालों के लिए भी, ताकि वो जेन्युइन कैंडिडेट को फाइंड कर सकें। यानी जिस स्टूडेंट को एडमिशन मिलना चाहिए उसी स्टूडेंट को एडमिशन मिले। तो यहाँ पे मैं बता दूँ, सबसे पहले जब आप जाएंगे Interview के टाइम का पहले ध्यान रखें। जब भी आपका टाइम होगा आप तीस से पैंतीस मिनट पहले ही जाएं और कैजुअल आउटफिट में जा सकते हैं। कोशिश कीजिएगा फॉर्मल हो तो बहुत ही अच्छी बात है, फॉर्मल ड्रेस में जा सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि आप फॉर्मल में ही जाएंगे तभी चलेगा, क्योंकि आपका ये कोई बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल या बहुत ज़्यादा बड़ा Interview नहीं है। तो आप पर कोशिश कीजिएगा अगर आपके पास फॉर्मल है तो फॉर्मल में जाएं। और एक चीज़ का ध्यान रखना, कोविड के इंस्ट्रक्शन को फॉलो ज़रूर करना। आप मास्क ज़रूर लगा के जाएं, मास्क लगाना ज़रूरी है, मास्क लगा के जाना चाहिए आपको।
सबसे पहले जब आप वहाँ पहुँचेंगे तो आपको करना क्या है, तो आप जैसे ही एंटर नहीं होना है आपको, आपको पहले परमिशन लेनी है इंटरव्यूअर की। अब वहाँ पे सर मैडम जो भी हों आपके, दो हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं इंटरव्यूअर, तो आपको कुछ नहीं बोलना, आपको आप अपने हिसाब से जो तैयारी करेंगे उस हिसाब से आप बोलना है आपको। मे आई कम इन बोलेंगे आप, सर मैम कुछ मत बोलिएगा क्योंकि एक से ज़्यादा होंगे तो आप कैसे बोलेंगे may I come in sir, may I come in ma'am, ऐसा नहीं बोला जाएगा। तो आप मे आई कम इन बोल दीजिए। तो जब तक आपको अंदर आने की परमिशन ना मिले तब तक आप अंदर एंटर नहीं करेंगे। दूसरी बात, सबसे बात है सिटिंग का। कुछ लोग क्या करते हैं, ये नए जो भी लोग होते हैं पहली बार Interview देते हैं, उनके साथ अक्सर होता है, जिनको जानकारी नहीं होती इस चीज़ की, कि वो अंदर घुसते ही यानी एंट्री करते ही रूम के अंदर वो क्या करते हैं, चेयर पे बैठ जाते हैं। तो ये सबसे बड़ी गलती होती है। ये क्या होता है, इंटरव्यूअर को डिसरिस्पेक्ट फील कराता है कि आप बिना परमिशन के बैठ गए, क्योंकि आफ्टर ऑल वो आपसे काफ़ी सीनियर हैं, आपका Interview ले रहे हैं, आपके टीचर हैं, गुरु हैं, जो भी हैं। तो पहले आपको क्या है, वो बोलेंगे बैठने के लिए तभी बैठेंगे, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि वो खड़े खड़े भी Interview ले लेते हैं, नहीं बिठाना चाहते हो किसी किसी कैंडिडेट को, खड़े खड़े भी Interview ले लेते हैं, ऐसा भी पॉसिबल है। तो जब तक आपको बैठने के लिए नहीं कहा जाए तब तक आप बैठे ना। अगर हाँ, जब आपको बैठने के लिए बोल दिया जाए तो बैठते समय आप thank you ज़रूर बोलें उनको, उनका शुक्रिया अदा ज़रूर करें, धन्यवाद ज़रूर बोलें, जो भी आप बोलना चाहें अपने हिसाब से वो। और एक इंपॉर्टेंट बात, हाँ, जाने से पहले आपको क्या करना, अपने डॉक्यूमेंट ज़रूर लेके जाने हैं। जैसे कि आपने जब फॉर्म फिल किया होगा तो आपने सेवेंथ की मार्कशीट अपलोड की होगी, क्योंकि उस समय तक शायद आपके पास एट्थ की मार्कशीट नहीं आई होगी, लेकिन अब तो सबके पास आ गई होगी मार्कशीट एट्थ की। तो अपनी मार्कशीट लेके जाएँ, अपने आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाएँ, सारे अपने डॉक्यूमेंट लेके जाएँ और अपने पेरेंट्स का भी आईडी प्रूफ लेके जाएँ। वहाँ पर एंट्री हो जाती है आपकी, वहाँ पे रूम में आप बैठ जाते हैं, बैठने को बोल दिया जाएगा तभी बैठेंगे आपके, और जब आपको बैठने के लिए बोल दिया जाएगा तो आप thank you बोलेंगे आप उनको। उसके बाद आपको क्या करना है, वो आपसे क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहली बात, कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, स्टूडेंट क्या अगर जॉब का भी Interview देते हैं तो कैंडिडेट क्या करते हैं, जो होपलेस हो जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं, वो या तो इस तरीके से उंगलियां इस तरीके से अंदर ही अंदर चलाते हैं या पैर चलाते हैं, पैर के ऊपर पैर रख लेते हैं। तो ये चीज़ नहीं करनी आपको, आपको कूल बैठना है, ऐसा लगना नहीं चाहिए उनको कि आप नर्वस हो रहे हो। और हाँ, कुछ चीज़ क्या करते हैं, कुछ लोग एक्स्ट्रा ओवर कॉन्फिडेंस दिखाने के लिए ऐसा लग फील कराते हैं उनको कि मैं बहुत सी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ, ऐसा कुछ नहीं दिखाना आपको, ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं रहना है। और किसी भी क्वेश्चन का आंसर दें आप तो ऐसे नहीं कि साइड में देख के जवाब दे रहे हैं या नीचे देख के जवाब दे रहे हैं, नहीं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो उनको सामने देखकर, जो टीचर आपसे जवाब पूछ रहे हैं उनको सामने देखकर ही आंसर दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आई कांटेक्ट ज़रूरी है। उसके अलावा आपसे क्वेश्चन किस तरीके के किए जा सकते हैं? आ, सबसे पहले इंट्रोडक्शन पूछा जाएगा। तो इंट्रोडक्शन आप जैसे अगर इंग्लिश में क्वेश्चन पूछते हैं आपसे, अगर आपको इंग्लिश आती है तो आप इंग्लिश में दे सकते हैं, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो आप हिंदी में दे सकते हैं, ऑब्वियस सी बात है। तो आप उनसे परमिशन मांग सकते हैं कि मे I speak in Hindi, इस तरीके से आप उनसे बोल सकते हैं, तो आपको वो बोलेंगे ही। उसके लिए आप इंट्रोडक्शन दीजिए अपना, अच्छे तरीके से इंट्रोडक्शन प्रिपेयर करके जाइए। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, यहाँ पे जब जिसका Interview हो चुका है तो जब वो Interview दे के जाता है कैंडिडेट, तो दूसरे कैंडिडेट उससे पूछते हैं कि भाई तुझसे क्या पूछा, क्या क्या पूछा गया। तो ऐसा नहीं है कि जितना पहले स्टूडेंट से पूछा गया है सेम वैसा ही दूसरे से पूछा जाएगा। किसी का दस मिनट हुआ है Interview तो अगले स्टूडेंट का भी दस मिनट ही होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। Interview किसी का कुछ फिक्स नहीं होता है, Interview का कोई सिलेबस नहीं होता है। अगर मान के चलो मुझे आपको सेलेक्ट करना है तो मैं आपसे ऐसी चीज़ें पूछूँगा कि भाई अपनी फैमिली के बारे में बताओ। अगर मुझे, मैं चाहता हूँ कि मुझे इस स्टूडेंट को सेलेक्ट करना है तो मैं आपसे क्या पूछूँगा कि आप अपनी फैमिली के बारे में बताओ। ऑब्वियस सी बात है, आप अपनी फैमिली के बारे में सब कुछ बता दोगे, that's mean you are selected. अब मैंने सोच लिया कि मुझे सेलेक्ट नहीं करना है इसको, तो मैं क्या पूछूँगा आपसे, चलो अब मेरी फैमिली के बारे में बताओ। तो आप मेरी फैमिली के बारे में कुछ नहीं बता पाएंगे, नहीं बता पाएंगे ना, तो आप रिजेक्ट होने ही हैं। तो Interview कोई फिक्स नहीं होता है, तो आप अपनी तरफ से प्रिपेयर होकर जाएं। ऐसा अक्सर होता है कि जो Interview दे के जाता है तो उससे पूछते हैं भाई तुझसे क्या पूछा, तो उनको लगता है सेम क्वेश्चन हम भी तैयार कर लेते हैं, हमसे भी यही पूछा जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है, किसी से कम ज़्यादा वो अपने तरीके से पूछते हैं। जब आपसे इंट्रोडक्शन पूछा जाए तो आप इंट्रोडक्शन में सबसे पहले अपने अपना नाम बताएंगे, अपने पेरेंट्स का नाम बताएंगे, एड्रेस बताएंगे, ये सारी चीज़ें बताएंगे। दूसरा बात, पेरेंट्स का जैसे आपके फादर का नेम है तो ऐसे डायरेक्ट फादर का नाम नहीं बताना, बताना है आपको। मिस्टर लगाएं, अगर इंग्लिश में दे रहे हैं तो मिस्टर जो भी आपके फादर का नाम है वो बताएं। अगर हिंदी में दे रहे हैं आप Interview तो श्री लगाएं आगे। मदर नेम है तो मिसेज लगाएं, इंग्लिश में दे रहे हैं, हिंदी में दे रहे हैं तो श्रीमती लगाएं। जिस हिसाब से Interview दे रहे हैं उन उसमें आगे ये श्री या मिस्टर ज़रूर लगाएं, इस तरीके से। और हाँ, दूसरी बात ये, और हाँ, मॉर्निंग में Interview है आपका तो गुड मॉर्निंग बोलेंगे, आफ्टरनून में है तो गुड आफ्टरनून, और इवनिंग में है तो गुड इवनिंग बोलेंगे। या कुछ नहीं बोलना तो सीधा सा सबसे अच्छा है नमस्कार बोलिए, खुश रहिए। से पूछे जा सकते हैं। जीके में देखो, सबसे पहले आप AMU का एग्ज़ाम देंगे तो AMU के बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। आप अपने शहर से हैं, जिस अलीगढ़ से हैं आप, तो आपको अलीगढ़ के बारे में पता होना चाहिए कि अलीगढ़ में फ़ेमस क्या क्या चीज़ें हैं। जैसे हमारी यूनिवर्सिटी है, इवन हमारा लिंक लॉक है, लिंक लॉक जानते होंगे आप सभी, टीवी में भी ऐड, ऐड आता है उसका, तो लिंक लॉक, लिंक लॉक अलीगढ़ का ही है। तो आपको ये आप जिस भी शहर से हैं तो अपने शहर के बारे में आपको पता होना चाहिए और AMU के बारे में तो पता होना ही चाहिए, चांसलर का नेम होना चाहिए पता और वाइस चांसलर का, और बाकी हिस्ट्री वगैरह भी थोड़ा पढ़ लीजिएगा। और जीके में और भी पूछा जा सकता है, प्राइम मिनिस्टर के बारे में पूछा जा सकता है, चीफ मिनिस्टर के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। और ये हमारे राज्यपाल जो होते हैं इनके बारे में पूछा जा सकता है। और शिक्षा मंत्री कौन है ये पूछा जा सकता है, यूपी के शिक्षा मंत्री कौन है या इंडिया के शिक्षा मंत्री कौन है, ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। प्रेसिडेंट का नाम पूछा जा सकता है। तो ये नॉर्मल जीके को क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ज़्यादा डीपली नहीं जाएगा, लेकिन ऐसे इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये तैयार करके जाने हैं आपको। हाँ, अलीगढ़ के ये आप अलीगढ़ से हैं तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि अलीगढ़ की जो अभी जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं यानी डीएम हैं उनका नाम बताइए, तो ये पूछा जा सकता है। तो ये जीके अपनी तैयार कर। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, यहाँ पे आपसे रीडिंग और राइटिंग भी कराई जा सकती है। रीडिंग और राइटिंग ये क्यों कराई जा सकती है, ज़रूरी नहीं है, ये इसलिए कराई जा सकती है क्योंकि Interview जो होते हैं उनको काफ़ी साल का एक्सपीरियंस होता है Interview लेने का भी, पढ़ाने का भी। तो वो हम, आप तो जाहिर सी बात है उनके सामने छोटे बच्चे ही हैं, तो उनको पता रहता है कि कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है, सारी चीज़ें। कि किसी स्टूडेंट पे उनको डाउट है तो वो क्या करेंगे, तो चलो इससे लिखवा के देख लिया या कुछ पढ़वा के देख लिया कि भाई इसके मार्क्स तो अच्छे हैं लेकिन इससे चलो लिखवा के देखते हैं, कोई टफ स्पेलिंग पूछ ली उससे या कुछ लिखवा, कुछ एप्लीकेशन लिखवा के देख ली, कुछ भी लिखवा के देख लिया, यानी ये करवा सकते हैं वो आपसे। तो अपनी तैयारी अच्छे से करके जाएं रीडिंग और राइटिंग की भी। सब्जेक्टिव नॉलेज पूछी जा सकती है आपकी। सब्जेक्टिव नॉलेज में आप ऐसा, और आप एट्थ के स्टूडेंट होंगे जाहिर सी बात है, तो आपसे पूछेंगे फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है आपका, वो हिंदी इंग्लिश जो भी बताना चाहें, लेकिन अब इंग्लिश आप बोलें जो भी सब्जेक्ट आपका फेवरेट है तो फिर उसके बारे में आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। अगर आप अब साइंस का पूछेंगे तो साइंस के ये तीन सब्जेक्ट में डिवाइड मत करना साइंस को कि आप कर दें उसको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, ऐसा नहीं कि आप बोल दें कि मेरा फेवरेट सब्जेक्ट फिजिक्स है, लेकिन एट्थ तक तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। सिक्स सेवन एट्थ तक जो साइंस रहती है वो एक ही सब्जेक्ट रहता है, कॉमन सब्जेक्ट एक ही सब्जेक्ट रहता है जिसको साइंस के नाम से जाना जाता है। ये तो डिवीजन होता है नाइन्थ के बाद आपका। तो आप साइंस में इंटरेस्ट है तो साइंस बोलेंगे, ये नहीं बोलेंगे कि मुझे फिजिक्स पसंद है, केमिस्ट्री पसंद है या बायो पसंद है, तो ऐसा नहीं बोलना है आपको। तो सब्जेक्टिव नॉलेज भी आपको रखनी है। और जैसे एंट्रेंस के बारे में पूछेंगे आपको कि आपका सबसे ज़्यादा मार्क्स किस सब्जेक्ट में आए, अगर इंटरेस्ट और हॉबी के बारे में पूछा जाएगा आपसे, इंटरेस्ट हॉबी। अब ऐसा नहीं, कुछ लोग क्या करते हैं एक दूसरे की कॉपी करते हैं कि उसने बोला रीडिंग बुक, मुझे बुक पढ़ना पसंद है, तो दूसरा ही बोल देता है पहले वाले से तो इंटरव्यूअर ने नहीं पूछा कि कौन सी बुक है, उससे तो चलो ऐसे ही छोड़ दिया। अब दूसरे वाले ने भी सेम आंसर दिया तो उससे पूछते हैं अच्छा चलो कौन सी बुक पढ़ी थी, बुक का नाम बताओ। फिर उस बुक की स्टोरी के बारे में पूछते हैं। तो एक दूसरे की कॉपी ना करें, सबकी हॉबी अलग होती हैं, इंटरेस्ट भी अलग होते हैं। अगर सेम है, सेम भी हो सकते हैं तो, लेकिन पता ज़रूर होना चाहिए। आपको क्रिकेट खेलना पसंद है, आपने बोला कि मेरी हॉबी क्रिकेट है या सिंगिंग है, आप जो भी बोल सकते हैं। वो पूछेंगे आप इन फ्यूचर क्या बनना चाहते हो, तो आप अपने बताएंगे जो भी। हर स्टूडेंट को अपना एम पता रहता है कि मुझे बड़े होकर डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, जो भी, या कोई ऑफिसर बनना है। तो जैसे अगर आप बोलते हैं कि मुझे डॉक्टर, उनसे कि मुझे ऑफिसर बनना है, तो जीके के बारे में पूछ सकते हैं। हाँ, एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको, आप करंट अफेयर्स के बारे में पूछ सकते हैं। करंट अफेयर्स क्या होती है पता है आपको? करंट अफेयर्स वो होती है हमारी जो डेली की न्यूज़ जो होती है, यानी आप जिस दिन जाएं तो उससे एक दिन पहले का न्यूज़पेपर ज़रूर पढ़ के जाएं। एक दिन क्या, दो तीन दिन पहले का न्यूज़पेपर पढ़ के जाएं। उस न्यूज़पेपर में जो बड़ी बड़ी जो न्यूज़ होती हैं, बड़ी बड़ी जो खबरें होती हैं नेशनल लेवल की, उन सबको पढ़ के जाएं आप, उनके बारे में पूछा जा सकता है। ये भी पूछा जा सकता है आपने ये एंट्रेंस के लिए या Interview के लिए कहीं पे तैयारी की थी, तो आप मना ही करना, ये बोलना आप कि नहीं कहीं से तैयारी नहीं की सर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, यूट्यूब से तैयारी की है, गूगल से तैयारी की है, और आपने किसी रिलेटिव्स का नाम बता सकते हैं कि मैंने अपने भैया से पढ़ा या सिस्टर से पढ़ा, जो भी आप बता सकते हैं। इंटरव्यूअर के सामने जो क्वेश्चन पूछा जाए, जितना पूछा जाए उतना ही जवाब दें। कोशिश ये ना करें उनको कि ओवर कॉन्फिडेंस शो ना कराएं अपना, कि आप पूछा जा रहा है थोड़ा सा, आप उसको ज़्यादा ही एक्सप्लेन करे जा रहे हैं। कभी कभार होता है ना कुछ स्टूडेंट का एटीट्यूड होता है, भाई पूछ ले जो मर्जी है पूछना है, मुझे तो सब आता है, ठीक है। ऐसा होता है कुछ लोगों के अंदर, ऐसा कुछ नहीं, जितना पूछा जाए उतना ही बताना है। और जिस क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है तो सॉरी सर, मैं इसके बारे में आगे पढ़ूंगा, इस तरीके से बोल सकते हैं। अब हाँ, कुछ क्वेश्चन, कुछ लोग क्या करते हैं, कोई कुछ भी पूछे पहले से ही सॉरी रट लेते हैं कि कुछ ही उनका क्वेश्चन ख़त्म नहीं होता उससे पहले ही सॉरी बोल देते हैं। ये चीज़ गलत है। क्वेश्चन पूरा होने दें उनका और उस क्वेश्चन को पे थोड़ा सा समय लें आप, फिर जब आपको लगता है बिल्कुल ही नहीं है तब सॉरी बोलें। ये नहीं कि क्वेश्चन ख़त्म हुआ नहीं उससे पहले आपने सॉरी बोल दिया, तो ये चीज़ भी गलत है। इन चीज़ों का, ये छोटी छोटी चीज़ें, इन चीज़ों का ध्यान रखना है। बाकी ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा Interview है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। जब आप एंट्री करेंगे तो आप पहले रूम में जाने से पहले परमिशन मांगेंगे, जब आपको अंदर आने के लिए बोला जाएगा तभी आप जाएंगे अंदर, बैठें तब तक नहीं जब तक बैठने को ना बोला जाए। Thank you बोलेंगे। और उसके अलावा जिस क्वेश्चन को पूछा जाए, जितना पूछा जाए उतना ही जवाब देना है।
कभी कभार क्या होता है कि इंटरव्यूअर क्वेश्चन बोलते हैं तो कुछ कैंडिडेट बीच में इंटरप्ट करते हैं, क्वेश्चन पूरा नहीं होने देते, बीच में बोलने बोलते हैं या पहले से ही आंसर देने की कोशिश करते हैं। ये एक इंसल्ट फील कराता है इंटरव्यूअर को, जिससे वो काफ़ी हेट करते हैं। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्वेश्चन पूरा हो इंटरव्यूअर का पहले, तो जैसे ही वो Interview दें ले ले रहे हैं, आपसे जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं, पहले उनका क्वेश्चन पूरा होने दें और उसके बाद आप अपना जवाब दें आराम से। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन वो पूछ रहे हैं आपसे और आपने बीच में इंटरप्ट कर दिया, ऐसा नहीं। और आप फॉर्मल तरीके से बैठें और अपना मास्क को लगाएं। सेल्फ आपसे आपके फैमिली के बारे में पूछा जाए तो आप पेरेंट्स के बारे में बताएंगे, अपने भाई बहन के बारे में बताएंगे। ये नहीं कि सबके अपने चाचा नाना मामा ये सब के बारे में नहीं। और बस यही बताना चाह रहा था मैं आपको। दूसरा, ये एंट्रेंस एग्ज़ाम का रिजल्ट आएगा जल्दी आपका, और इंशा और सबका अच्छे से हो, यही होप है। किसी को नर्वस होकर नहीं बैठना है, कॉन्फिडेंसली बैठना है। और दूसरी बात यह है कि और मेरी तरफ से सभी को all the best entrance exam result के लिए भी, और जिनका Interview का मौका मिलेगा उनको लिए भी। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे स्टूडेंट को भी आप हेल्प मिल सके और इन्फॉर्मेशन मिल सके। आप पेरेंट्स देख रहे हैं स्टूडेंट के तो अपने स्टूडेंट अपने बच्चों को ये वीडियो दिखाएं। कुछ भी नहीं होता है कि आप कोचिंग करेंगे या कहीं से Interview की तैयारी करेंगे तभी ये सारी चीज़ कर सकते हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी है, सेल्फ स्टडी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अपने आप स्टडी करके भी आप सिलेक्शन पा सकते हैं। ये सारी बेकार की बातें हैं कि कोचिंग करेंगे तभी सिलेक्शन मिलेगा, क्योंकि अगर नाइन्थ का है तो एट्थ लेवल तक का ही तो पूछा जाएगा। नाइन्थ का नाइन्थ का एंट्रेंस है, आपसे टेंथ का तो नहीं पूछा जाएगा, एट्थ लेवल तक का पूछा जाएगा। सिक्स सेवन एट्थ का आपका कंप्लीट होना चाहिए अच्छे से, उसी में से सब कुछ आता है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि कोचिंग के ज़रिए ही एडमिशन लिया जा सकता है, ठीक है। तो thank you for watching, और हंसते रहिए, मुस्कुराते।